अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैं मावे के पेड़ों की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही ज़्यादा आसान और बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी होती है और ये हमारे यहाँ ईद पर बनाए जाते हैं। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कर दें। तो यहाँ पर एक कढ़ाई ली है अम्मी ने, उसमें थ्री टेबल स्पून देसी घी डाल रही हैं और मेरी अम्मी इनको बनाएंगी। और ये अब घी को गर्म करने के बाद इसमें हरी इलायची कूट कर डाल दी है। अब एक मिनट के बाद इसमें मावा डालेंगे और ये घर का बनाया हुआ मावा है और ये ढाई के जी मावा है। अब इस मावे को घी के साथ में अच्छी तरीके से भूनेंगे और लगातार इसको चलाते रहेंगे, नहीं तो फिर ये लग जाएगा नीचे अगर इसको नहीं चलाया तो। ये देखिए यहाँ पर हमारा जो मावा है वो गरम अच्छे से हो गया है। अब इसमें डेढ़ कप चीनी डाली है। अब चीनी और मावे को तब तक पकाएंगे जब तक कि मावा कढ़ाई को ना छोड़ दे और लगातार इसमें चमचा चलाते रहेंगे। तो देखें यहाँ पर मावा जो है वो थिक होना स्टार्ट हो गया है। बस लगातार इसको चलाते रहना है, लगने नहीं देना इसको बिल्कुल भी, और हीट भी मीडियम रखनी है। ये देखिए यहाँ पर कितना ज़्यादा थिक हो गया है ये जो मावा है हमारा, और इसने स्टार्ट कर दिया है कढ़ाई को छोड़ना। और यहाँ पर देखिए इतनी अच्छी तरीके से ये मावा जो है वो कढ़ाई को छोड़ रहा है। तो ये हो गया है। यहाँ पर मेरी अम्मी इस पर उंगली लगा के आपको दिखा रही हैं कि देख घी किस तरीके से इस मावे ने छोड़ दिया है, जो कि उंगली पर भी लग रहा है। तो इसका मतलब है कि ये हो गया है, अच्छे से भुन गया है। अब फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें जो ब्लैक कार्डमम होती है उसको कूट कर उसके जो सीड्स होते हैं वो इसमें डाले हैं। अब इसको पाँच मिनट के लिए ठंडा करेंगे, ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, बस पाँच मिनट के लिए ही रख देंगे। ये देखिए यहाँ पाँच मिनट के लिए रखा हुआ था। अम्मी थोड़ा इसमें ये चला रही है ताकि इसमें और थोड़ी हवा लग जाए। बस ये पाँच मिनट का ही प्रोसेस था टोटल। और अब मेरी अम्मी इसमें बुरा डाल रही हैं। ये ढाई के जी मावा था और इसमें डेढ़ डेढ़ किलो अम्मी बुरा डाल रही हैं। अब इसको मिक्स कर लेंगे। और ये हैंड से तो होगा नहीं क्योंकि अच्छा खासा गर्म होता है मावा, तो इस तरीके से इसको इस पलटने से मिक्स कर लें।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और ये पेड़े बिल्कुल ऐसे ही होते हैं जैसे कि Mathura ke Pede फेमस हैं। ये देखिए इस तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे मावे और बूरे को एक साथ अच्छे से। तो यहाँ पर मेरी अम्मी ने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसके पेड़े बनाने हैं। और यहाँ पर मेरी नीस भी लगी हुई है पेड़े बनवाने में, उसे सारा ही काम करना होता है, हर काम में हाथ बटाती है वो। तो ये देखिए इस तरीके से बनाने हैं। ये हमारे यहाँ ईद पर ज़रूर बनाए जाते हैं। देखिए इस तरीके से बनाएं और फिर इन पर अंगूठे से इस तरीके से निशान लगा दें तो ये एकदम मार्केट जैसे बन जाएंगे। और आप चाहे तो इनके ऊपर बादाम भी लगा दें या फिर काजू, लेकिन हम नहीं लगाते। देखिए इस तरीके से बनाना है। और बनाने के बाद इनको एयर टाइट कंटेनर में रखना है। अगर इनको खुला ही रख दिया तो ये ड्राई हो जाएंगे। और फ्रिज में भी नहीं रखना है, नहीं तो फिर ये पानी छोड़ देंगे। तो इस तरीके से बना कर रख लें। तो ये सब अम्मी ने बना लिए हैं और मेहंदी भी देख लीजिए। तो ये सब बन गए हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी इंशाअल्लाह। और जब आप बनाएं तो मुझे कमेंट करके बताएं कि कैसे बने। ये थी आज की रेसिपी। अल्लाह हाफिज़।